नमस्कार। पार्टनर ने बेवफाई कर दी, आपके जीवन साथी ने बेवफाई कर दी, कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या करें। जिसके साथ में इतना बड़ा विश्वास क्रिएट किया उसने धोखा दे दिया। इस संसार में किसी पर विश्वास नहीं रहा, चारों तरफ निराशा का निराशा का माहौल है और मन में खूब रोना आ रहा है। क्या करें, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्या करें। जिसके साथ इतना दिल लगाकर बैठे थे उसने धोखा दिया, उसने चीट किया, क्या करें। यह अधिकतर लोगों की उलझन होती है। अगर कोई किसी का पार्टनर धोखा दे दे तो उसे लगता है कि मेरी पूरी जिंदगी खत्म हो चुकी है। वो अपने आप को खत्म करना चाहता है और वो अपने आप को कोसता है कि आखिर मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ। वो भगवान को कोसता है, वो अपने पार्टनर को कोसता है, वो अपने परिवार को कोसता है, हर जने को कोसता है, और वो अपने आप को भी कोसता रहता है कि आखिर मेरे साथ में ऐसा क्यों हुआ। और वो अपनी जिंदगी खत्म करने की कोशिश करता है। अगर आपको भी आपके पार्टनर ने बेवफाई कर दी है तो कभी भी ऐसा मत करना, जीवन को वहीं पर स्टॉप मत करना, जीवन चलते रहने का नाम। अब अगर पार्टनर बेवफाई कर दे तो क्या करें? लोग कहते हैं कि सर कहने की बातें तो बहुत है, लेकिन जिसके साथ गुजरती है उसको पता चलता है, उसको पता चलता है कि breakup se kaise nikle, वापस टूटे हुए दिल को कैसे क्रिएट करें, उस सामने वाले को पता पड़ता है। बातें करने वाले तो बहुत जने कर लेते हैं, लेकिन जिसके दिल पर गुजरती है उसको पता चलता है। जब पार्टनर आपके साथ बेवफाई कर दे तो आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो आपको रोना आए तो जी भर के रोए, रोना, जी भर के रोना। मैं ये नहीं कह रहा हूं रोना मत, जी भर के रोना, लेकिन अकेले में रोना, जितना रो सको उतना रोना। आप कहोगे सर पार्टनर ने बेवफाई कर दी और, और रो रहे हैं और रोना, बिल्कुल आप रोना। रोने से क्या है कि आपकी भावनाएं बाहर निकलेगी। जब तक आप रोगे नहीं तो उन भावनाओं को अपने अंदर दबा के रखोगे और वो दबी हुई भावना अंदर से अंदर ही आपको जलाएगी। पार्टनर ने आपको धोखा दिया, रोना आ रहा है तो बंद कमरे में जितना रो सके उतना रो, इतना रो कि अपने आंखों में आंसू को सुखा दो। कहते हैं ना कि जब किसी के करीबी का व्यक्ति का भी कभी मौत हो जाती है ना, तो वो दस दिन, पंद्रह दिन, महीने, दो महीने तक रोता है। कहते हैं धीरे धीरे उनकी आंखों में आंसू सूख जाते हैं, फिर वापस धीरे धीरे वही सामान्य जीवन चलता रहता है। तो आखिर आप ऐसा क्यों नहीं करते हो? पार्टनर ने आपको धोखा दिया तो जी भर के रोवो, अपनी भावनाओं को बाहर निकालो और एक दिन, दो दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, महीना भर धीरे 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 आप वापस भूल जाओगे। इसलिए रोना आए तो रोने को, रोने को रोकना मत, जी भर के रोना।
पार्टनर ने आपको बेवफाई की है तो बदले की भावना कभी मत रखना। जब तक आप बदले की भावना रखोगे तब तक आप अपने पार्टनर को भूल ना पाओगे। अगर आपको जीवन में आगे बढ़ना है, अगर आप जीवन के वापस नई जगह आपको जाना है तो पार्टनर को भूल जाएं। आप जब जब उसको अपने मन में रखोगे, बदले की भावना रखोगे, तो बार बार वो आपके माइंड में आएगा, आपके दिल में आएगा और आपको बार बार रुला के जाएगा और आप अपने कामकाज से डिस्टर्ब हो गए, अपने परिवार से डिस्टर्ब हो गए, अपने फैमिली से डिस्टर्ब हो गए। आपके दिमाग में एक ही माइंड में चलेगा, उससे बदला कैसे लो, उससे बदला कैसे लो। भगवान श्री कृष्ण गीता में कहते हैं कि जो इंसान बदले की भावना रखता है उस इंसान को कभी शांति नहीं मिलती। अगर आप भी अपने पार्टनर से बदले की भावना रखोगे तो आपको शांति कभी नहीं मिलेगी। सामने वाला अपने दूसरे पार्टनर के साथ में खुश रहेगा और आप अकेले अकेले अंदर में मन में जलते रहोगे। इसलिए बदले की भावना कभी मत रखना। अगर पार्टनर ने आपको धोखा दिया तो दिया होगा, उसको उसके हाल पर छोड़ दो और आप भी अपने आप को धीरे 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 स्थिर करो, स्टेबल करो, पर बदले की भावना मत रखना। वजह ढूंढे, आखिर आपने आगे आखिर आपके पार्टनर ने आपको धोखा दिया तो उसका रीजन ढूंढे कि आखिर क्या कारण है, क्या मेरी गलती थी कि इस वजह से मेरा पार्टनर मुझे धोखा देके गया, या फिर पार्टनर की बेवफाई थी, या फिर पार्टनर ने खुद नहीं धोखा दिया। वजह तो आपको ढूंढनी होगी आखिर किस कारण से आपका रिश्ता ब्रेकअप हुआ, क्या कारण रहा, सामने वाले का रीजन रहा या आपका रीजन रहा। हो सकता है कभी-कभी अपनी खुद की गलतियों की वजह से भी पार्टनर अपन को छोड़ के चले जाते। तो वजह तो आपको ढूंढनी होगी, क्योंकि अगर आपकी गलती की वजह से आपको पार्टनर छोड़ के आए तो दूसरा कोई भी आपके जीवन में आएगा तो फिर आप वही गलती करोगे तो वो आपको दोबारा छोड़ के जाएगा। अगर आपकी गलती की वजह से छोड़ के गया तो अपनी गलती सुधारिए, उसको वापस रिकवर करिए और दोबारा नेक्स्ट टाइम वो गलती ना करे। और अगर सामने वाला ऐसे ही आपको छोड़ के गया, उसे ही आपने उसको बेवफाई कर दी तो उसके उसके हाल पर छोड़ दें, अपने आप को वापस स्टेबल करें, अपने आप को वापस धीरे धीरे ऊपर उठाए, उसके बाद सोचे कि अब आगे क्या करना है। भगवान श्री कृष्ण गीता में कहते हैं कि हर इंसान के जीवन में दुख अलग अलग प्रकार से आता है। किसी इंसान के जीवन में दुख आता है तो वह वहीं ठहर जाता है, उस दुख को लेकर वहीं रोता रहता है और वहीं बैठा रहता है। कोई इंसान उस दुख को लेकर अपने जीवन का अंत कर लेता है, कोई इंसान उस दुख को लेकर आगे बढ़ जाता है, और कोई उस इंसान उस दुख को वहीं छोड़कर अपने जीवन की नई शुरुआत करता है। तो आप भी आपके ऊपर है कि आपके ऊपर यह दुख आया तो आप उसको कैसे हैंडल करते हो? क्या उस दुख को लेकर अपने जीवन को समाप्त करते हो, क्या उस दुख को लेकर वहीं बैठे रोते रहते हो, या फिर उस दुख को वहीं भूलकर जीवन में आगे बढ़ते हैं? भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि सच्चा इंसान और धैर्यवान पुरुष वही है जिसके इंसान के जीवन में दुख आए तो दुख वहीं छोड़कर वो आगे बढ़े, आगे की सोचे और आगे चले। तो आपके जीवन में भी दुख आया, आपके पार्टनर ने आपसे बेवफाई की, आपके पार्टनर से आपको धोखा दिया है, तो उस बात को वहीं छोड़ो, आगे बढ़ो, उस दुख को वहीं खत्म करके आगे बढ़ो, आगे की जिंदगी की सोचो और सोचो कि आपको आगे क्या करना है, आगे कैसे आगे बढ़ना है, कैसे मैं उस पार्टनर को भूल के आगे बढ़ूं और कैसे उसको माफ करूं, यह आपको सोचना है। ना कि आप वहीं बैठे बैठे अपने पार्टनर की बेवफाई का शोक मनाते रहो। ऐसा कभी मत करना। जिंदगी तो रुकने का नाम नहीं है, जिंदगी तो हमेशा चलती रहती है, समय कहीं रुकता नहीं है, समय चलता रहता है। इसलिए जब भी पार्टनर आपसे बेवफाई करे ना, तो ये बातें आप जरूर सोचना। एक तो जी भर के रोना, अपनी मन की भावनाएं बाहर निकलेगी, बदले की भावना से बचना, वजह ढूंढना कि आपके पार्टनर ने आपको किस वजह से छोड़ा, और आगे सोचना कि अब आगे आपको क्या करना है। तो आप उस ब्रेकअप का जो दुख हुआ है ना, उससे आप जल्दी बाहर निकल जाओगे।